नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी दोस्तों? उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे और पल पल की सारी अपडेट तो हमारे चैनल के माध्यम से लगातार आप तक पहुंच ही रही होगी। दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने जा रही है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम पहले ही आपको अपडेट प्रोवाइड कर चुके हैं कि बिहार में किन पदों में कितनी बहाली निकलने जा रही है, इसका स्पष्ट ब्यौरा हम आपको दे चुके हैं दोस्तों, और आपने ये ब्यौरा देख भी लिया होगा। हर महकमे में बहाली की प्रक्रिया जो है तीव्र गति से आगे बढ़ेगी और हर महकमे में जो बहाली है वो तेज़ी से होगी, ऐसी अपडेट हम आपको प्रोवाइड कर चुके हैं। वहीं अब पटना हाई कोर्ट भी काफ़ी सख्त आदेश दे चुका है और कहा है कि रिक्त पड़े पदों पर हर हाल में नियुक्ति की जाए। जी हाँ दोस्तों, पटना हाई कोर्ट का आदेश आया है और पटना हाई कोर्ट ने स्पष्ट रूप से ये बात कह दी है कि रिक्त पड़े हुए पदों पर हर हाल में नियुक्ति की जाए, पटना हाई कोर्ट। तो पटना हाई कोर्ट ने आदेश यहाँ पे दिया है, आप देख सकते हैं। कहा गया है दोस्तों यहाँ पे स्पष्ट रूप से कि रिक्त पड़े पदों पर हर हाल में नियुक्ति की जाए। पटना हाई कोर्ट ने राज्य सरकार को निर्देश दिया है कि जिला अपीलीय प्राधिकार शिक्षक नियोजन में में पीठासीन अधिकारी के रिक्त पड़े पदों पर हर हाल में आगामी एक फरवरी के के पूर्व नियुक्ति नियुक्त आ, कर दिया जाए। कोर्ट ने कहा कि यदि इस अवधि तक शिक्षक नियोजन अपीलीय प्राधिकार में पीठासीन अधिकारी के रिक्त पड़े पदों पर नियुक्ति नहीं की जाती है तो राज्य के मुख्य सचिव समेत शिक्षा विभाग के अतिरिक्त प्रधान सचिव को अदालत में उपस्थित होकर अपना स्पष्टीकरण देना होगा। तो स्पष्ट यहाँ पे बात कही गई है दोस्तों, यहाँ पे आप सभी देख रहे हैं कि शिक्षक नियोजन में पीठासीन अधिकारी के जितने भी रिक्त पड़े हुए पद हैं शिक्षक नियोजन में, उनको भरने की बात कही जा रही है। तो देखिए दोस्तों, कहीं ना कहीं रुख जो है विभाग का वो काफ़ी ज़्यादा गर्म है यहाँ पे। और जस्टिस संजीव प्रकाश शर्मा की एकल पीठ ने अमरेश कुमार द्वारा इस मामले को लेकर दायर रिट याचिका पर सुनवाई करते हुए निर्देश दिया है कि याचिकाकर्ता की ओर से कोर्ट को बताया गया है कि जिला अपीलीय प्राधिकार शिक्षक नियोजन अधिकारी के पद पर नियुक्ति से नियुक्ति देख सकते हैं यहाँ पे स्पष्ट लिखा है आ, करने के लिए सरकार द्वारा सारी प्रक्रिया पूरी कर ली गई है, लेकिन अभी तक रिक्त पड़े पड़े हुए पदों पर नियुक्ति नहीं की गई है। इससे शिक्षकों से संबंधित बहुत सारे मामले सुनवाई के लिए लंबित पड़े हुए हैं। अधिवक्ता विनय कुमार पांडे ने बताया कि सरकार इस मामले में कार्रवाई कर रही है। तो स्पष्ट देखिए दोस्तों, यहाँ पे कहा है कि जो भी रिक्त पड़े हुए पद हैं, पटना हाईकोर्ट कह रहा है कि उनको भरा जाए शिक्षक नियोजन के तहत। जितने भी आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पष्ट रूप से लिखा है कि पीठासीन जितने भी अधिकारी हैं शिक्षक नियोजन के, उनका जो पद है वो भरा जाए। लेकिन हम बात करेंगे दोस्तों, क्या सातवें चरण पे भी में पे पर भी इसका असर दिखाई देगा? तो बिल्कुल दोस्तों दिखाई देगा, क्योंकि जो भी नियोजन, शिक्षक नियोजन के अधिकारी हैं, अगर उनकी नियुक्ति होती है तो सातवें चरण की प्रक्रिया पर भी ध्यान दिया जाएगा और उसकी नियुक्ति भी आगे बढ़ाई जाएगी। क्योंकि आप सभी को ज्ञात है कि 27 तारीख को कैबिनेट की बैठक होने जा रही है और इस बैठक से सकारात्मक खबर उभर के सामने आ सकती है। वहीं दूसरी ओर दोस्तों हम बात करें तो बिहार के पूर्व शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा है कि शिक्षा के क्षेत्र में गुणात्मक सुधार हो रहा है। वित्त मंत्री एवं जदयू के वरिष्ठ नेता विजय कुमार चौधरी ने कहा कि बिहार लगातार शिक्षा के क्षेत्र में उन्नति करने जा रहा है। बिहार सरकार के लगातार प्रयास से बिहार में शिक्षा व्यवस्था के परिदृश्य में गुणात्मक सुधार होने जा रहा है। उन्होंने बताया कि यह बात अभी तुरंत प्रकाशित प्रथम संस्था को वार्षिक शैक्षणिक रिपोर्ट रिपोर्ट से स्पष्ट रूप से कही जा रही है कि यहाँ पे स्पष्ट लिखा है कि परिवर्तन का सबसे प्रभाव, प्रभावकारी तरीका शिक्षा में सुधार ही होता है। श्री चौधरी ने कहा कि शिक्षा के सार्वजनिकरण के क्षेत्र में उल्लेखनीय उपलब्धि है कि 98 प्रतिशत से अधिक बच्चे विद्यालय पहुँच चुके हैं। हर पंचायत में एक प्लस टू विद्यालय की स्थापना हो चुकी है। तो इनका तो बार बार यही कहना है दोस्तों यहाँ पे कि शिक्षा के क्षेत्र में जो है गुणवत्तापूर्ण विकास हो रहा है। तो देखिए दोस्तों, इन्होंने कहा है कि स्पष्ट रूप से कहा है कि वे, कि अपने बजट का लगभग पांचवा भाग शिक्षा के लिए निर्धारित किया है। तो देख सकते हैं कि शिक्षा विभाग का बजट आ गया है और इस बजट में इन्होंने क्या दिया है कि ये अपने बजट का लगभग पांचवा भाग जो है शिक्षा के लिए निर्धारित करने जा रहे हैं। तो दोस्तों स्पष्ट रूप से ये बात कह दी गई है कि शिक्षा के क्षेत्र में अब कुछ बड़ा ही होने जा रहा है। आप देख सकते हैं स्पष्ट रूप से ये खबर आई है कि योग्य शिक्षा की व्यवस्था अगले दो वर्षों में पूरा कर देंगे ये, और लिखा है कि सात सौ अस्सी करोड़ की योजना का शिलान्यास भी कह रहे हैं। तो इन्होंने स्पष्ट लिखा है कि ज्ञातव्य है कि बिहार सरकार अपने बजट का लगभग पाँचवा भाग शिक्षा विभाग के लिए निर्धारित करेगी। तो विजय कुमार चौधरी भी एक्शन में हैं, आप देख सकते हैं। आगे दोस्तों लिखा है कि शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर को मिली नियमित जमानत। अब देखिए रामचरित मानस के मुद्दे पर काफ़ी ज़्यादा विवादित बयान के कारण ये ये जो थे विवाद में आ गए थे और विवाद में आने के कारण ही सुर्खियों में भी थे शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर। और इन्होंने देखिए यहाँ पे आप आप देख सकते हैं दोस्तों कि भाई अब जो विवाद था वो अब थोड़ा सा नरम हुआ है। तो देख सकते हैं दोस्तों स्पष्ट ये बात कही जा रही थी। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अब देखते हैं क्या कुछ अपडेट आती है वो आप तक पहुंचाएंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।